रात वो बैठक पे सो रहा था, मैं दोनों के दोनों वो आए, उन्होंने चक्कू से इसे मारा। हाँ जी।
मतलब कितने वार किए होंगे?
एक तो मैंने यहाँ देखा है, दो तीन यहाँ पे हैं, एक दो यहाँ पे हैं।
हम्म,
मैंने ही उसको पकड़ा, यहाँ से वो हाथ लगा रहा लेकिन खून नहीं रुक नहीं रहा नहीं रुक रहा था, इतना फटा हुआ था वो।
खून नहीं रुक रहा था। हाँ। मैं इस वक्त मौजूद हूँ बुलंदशहर के जिला अस्पताल में। एक युवक को यहाँ पर पोस्टमार्टम के लिए लाया गया है। उसके सगे भतीजे ने ही साजिश रचने के बाद में अपने सगे चाचा की हत्या करवा दी और हत्या करवाने के बाद में वहां से भाग गया। चाकू से उसको गोदा गया, अच्छी तरह से तसल्ली से उसको मारा गया, कई सारे वार उसके ऊपर किए गए, चेहरे पर वार किया गया चाकू से, पेट में वार किया गया चाकू से, सर में वार किए गए। और अच्छी तरह जब उनको ये मालूम हो गया कि अब ये मर चुका है तब वहां से भागते हैं, मगर वहां अभी उसके अंदर सांस बाकी थी और उन दो मारने वालों के नाम भी ले चुका था। किन किन के नाम लिए थे उन्होंने?
दोनों ही दीपक हैं, सन ऑफ रमेश सिंह, सन ऑफ शिवराज सिंह।
मारने वाले दोनों के ही नाम दीपक है।
हाँ जी। दीपक है ये जी।
और जो मरने वाले का नाम क्या है?
मिंटू सिंह।
मिंटू सिंह।
हाँ जी।
गांव कौन सा लगता है आपका और थाना?
ककरई, थाना जहीराबाद।
आ, क्या हुआ था थोड़ा बताइए।
चाकू से मारा गया उसे।
हम्म।
इक्कीस तारीख में झगड़ा हुआ था, इक्कीस तारीख में मैंने रिपोर्ट करी थी। उसके बाद में शाम को पुलिस आई, उसके बाद में शाम को मैं बोला, मैंने कि क्या हुआ दुमान जी, कि इससे इसकी माँ से हमने कह दी है ये सुबह हाजिर हो जाएगा।
हम्म।
वो वहाँ पे हाजिर होने नहीं गया।
हम्म।
मैंने फिर फ़ोन करा, फ़ोन नहीं उठाया मेरा चौकी में।
हम्म।
उसके बाद में फिर मैंने कल आया,
यानी पहले झगड़ा हो चुका था।
हो चुका था।
झगड़ा किससे हुआ था?
भतीजे का और इनका मेरे भाई का जो चाचा का आपस में इनका हो गया था झगड़ा।
चाचा का। हाँ। किस बात को लेकर झगड़ा था?
इस बात का था, वो दारू पी के घर में रार करता था, अपनी घरवाली को मारता था और आस पड़ोस में गाली देता था।
हम्म।
वो चाचा रोकता था।
चाचा रोकता था। चाचा को सबसे ज्यादा जो प्यार था वो इसी भतीजे पर था। इसकी उंगली पकड़कर चलना सिखाया था, इसे गोद में सबसे ज्यादा इसी चाचा ने खिलाया था। और जब ये गलत रास्ते पर चलने लगा तो चाचा इसे रोकता था, टोकता था। अब ये शराब भी पीने लगा था, अपने दोस्तों के साथ में शराब पीता था और गलियों में घूमकर गाली गुफ्तार करता था, लोगों के साथ मारपीट करता था, जिसको लेकर ये रोकता टोकता था, अपनी पत्नी को मारता था। अब चाचा उसको रोकता तो सबसे बड़ा दुश्मन जो था वो चाचा बन चुका था, क्योंकि शराब पीने के बाद में जो हुड़दंगबाजी करता था उसमें रुकावट चाचा बनता चला जा रहा था। हाँ, फिर क्या हुआ?
उसके बाद में मैंने रिपोर्ट फिर कल करी है, कल भी मेरे पास वहाँ कोई कोई नहीं गया।
हम्म।
उसके बाद में उसने फिर रात गाली दी है। पहले उसने 21 तारीख में, में मेरी घरवाली के भी चोट लगी हुई है, उसको भी मारा है उसने।
हम्म।
उसके बाद में कल मैं हाँ, रिपोर्ट करके डॉक्टरी करा के वो चल चला गया।
चलिए ये ठीक है, वो हो गया, ठीक है। ये बताइए कि ये जो चाचा जो आपके भाई हैं, आपके भाई हैं ना, बड़े छोटे?
बड़ा बड़ा भाई।
बड़े भाई आपके, वो भतीजा आपका है सगा है ना?
हाँ जी। हाँ जी।
आपका भी तो भतीजा हुआ।
हाँ जी। हाँ जी भतीजा ही।
आप पांच भाई हैं, पूरी बात नहीं बता पा रहे ना आप।
हाँ जी।
ये जो भतीजा है ये शराब पीकर क्या करता था मोहल्ले में?
शराब पी के दारू शराब पी के गाली देनी अपनी घरवाली को मानना यही काम था इसका।
हाँ। और मोहल्ले वालों को गाली नहीं बकता था?
हाँ मोहल्ले वालों गाली बकता था बता तो रहा हूँ मैं।
हाँ हाँ हाँ।
हम्म।
फिर ये चाचा रोकते थे।
चाचा रोकता था।
हम्म।
वही ये इसी में इन आपस में हुई थी।
इसी बात को लेकर जो है दिक्कत हो रही थी।
हाँ जी बस इसी बात की दिक्कत थी।
हम्म फिर रात क्या हुआ?
रात वो बैठक पे सो रहा था मैं घर सो रहा था।
हम्म।
दोनों के दोनों वो आए जो जिनके नाम अब रिपोर्ट है ये उन्होंने चक्कू से इसे मारा।
हाँ। चाकू से ठीक से मतलब कितने वार किए होंगे?
हाँ जी। एक तो मैंने यहाँ देखा है दो तीन यहाँ पे हैं एक दो यहाँ पे हैं।
हम्म।
चार पाँच छः पाँच छः पाँच पाँच भी हो सकते हैं छः भी हो सकते हैं।
साजिश किसकी थी?
साइज़ मेरे भतीजे की थी।
भती, भतीजा मौके पर था क्या?
वो छत पे से उतर के आया उतरने के बाद में थोड़ा उसके पास भी नहीं गया रात को वो वहाँ से फरार हो गया अपनी घरवाली को लेकर।
हम्म। ये सुना कि तसल्ली कर, कर रहा था कि वहाँ ऊपर से देख रहा था कि मरा है ज़िंदा है छटपटा रहा है क्या अभी उसके अंदर सांस है कि नहीं है?
मैं ही मैं ही उसके पास गया था जो मेरा भाई मरा है ये।
हाँ।
मैंने ही उसको पकड़ा यहाँ से वो हाथ लगा रहा लेकिन खून नहीं रुक नहीं रहा नहीं रुक रहा था इतना फटा हुआ था वो बहुत ज़्यादा।
खून नहीं रुक रहा था। हाँ। अब वहाँ से वो फरार हो गए तीनों।
वो वहाँ से वहाँ से भाग गए वो। नहीं उनमें एक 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 पकड़ा हुआ है एक पकड़ा हुआ है।
तो जो एक पकड़ गया। अच्छा तो ये शराब पीकर इन्होंने काम किया होगा।
हाँ शराब पी के शराब पी है उन्होंने शाम।
हम्म। झगड़ा एक दो दिन से चल रहा था मगर जो चाचा है उसे ये अंदाज़ा नहीं था कि जो मेरा भतीजा है वो मेरी जान ले लेगा। वो आराम से अपने घर के बाहर चारपाई बिछा कर सो रहा था। अब जहाँ चारपाई बिछी हुई थी, जहाँ चाचा सो रहा था, वहीं से बिल्कुल जस्ट उसके बराबर से रास्ता जाता है, आमजन वहाँ से निकलते हैं। अगर उसको ये ज़रा सा भी शक होता कि चाचा भतीजा मेरा मुझे मार देगा या किसी से मरवा देगा तो शायद वो बाहर इस तरह से खुले में ना सोते।
हाँ जी हाँ जी हमें
हैं? ऐसा लगता था कभी कि आपका जो भतीजा है वो आपके भाई को मरवा देगा, मार देगा?
नहीं हमें इस बात का वो नहीं था कि ये हमारे साथ में ऐसा काम कर कर देगा।
हम्म।
हमें ऐसा वो नहीं था।
इसीलिए आराम से बाहर सो रहे थे वो।
हाँ आराम से सो गया वो तो डेली सोता है वहाँ पे।
कितने बच्चे हैं उनको? कितनी उम्र है इनकी?
इसके अड़तीस उनतालीस के करीब होगी।
नाम क्या है इनका?
मिंटू सिंह।
आ, बच्चे कितने हैं?
बच्चे तीन बच्चे हैं। दो लड़की एक लड़का है।
हम्म, कुछ क्या काम करते थे ये?
मैं इसका पहले गाजियाबाद में सही काम था और जब बिगड़ता तो ऐसे ही बिगड़ गया उसका काम।
हम्म,
पहले गाजियाबाद में ठेकेदारी करता था उसका गाँव में कुछ नहीं कर रहा था।
अब गांव में क्या कर रहे थे?
बस जो भी खेती खेती होती वो वही कर रहे थे।
अच्छा थोड़ी बहुत खेती है उसी में लगे रहते थे।
हाँ उसी में लगे रहते।
चलिए खैर फिलहाल भतीजा तो फरार है मगर उसमें जो दो मारने वाले और थे उसके साथी उनमें से एक गिरफ्तार हो चुका है और बाकी को पकड़ने के लिए पुलिस दबिश दे रही है। सहयोगी मोहित के साथ ज़हीर खान, khabartehkikat, बुलंदशहर।